हलो क्लस्स 6 कैसे हो आप सब लोग मैं बिल्कुल ठीक हूँ क्लस्स 6 आज हम इद का पाट का एक्सराइस करेंगे लास्ट क्लास में आपने भाव स्पष्ट कीजिये किया था है ना भाव सेंटेंस का और्थ आपने लिखा था आज हम नीचे उसके नीचे देखिए खाली स्थान भरो है है कि नहीं हम उसको पहले करेंगे खाली स्थान की पूर्ती कीजिये नमबर थ्री पेज नमबर ट्वेंटी देखिए डैश के पूरे तीज रोजों के बाद ईद आई किसके बाद ईद आती है अभी ईद गई न थोड़े दिनों के बाद ईद से पहले तीज दिन किस चीज के होते हैं सही रमजान के किस चीज के होते हैं रमजान के बेरिगर ग्यारा बज़े डैश में हलचल मच गई ग्यारा बज़े किस में हलचल मच गई गाउं में कहां हलचल मच गई गाउं में उसके बाद देखिए लाखों सिर एक साथ डैश में जुकते हैं ऐसे सिर जुपते हैं न ऐसे करके सिर जुपते हैं तो किस में सिर जुपते हैं सिजदे में सिर जुपते हैं ईश्वर की क्या करते हैं अल्ला की क्या करते हैं सिजदे करते हैं तो सेजदे में सिर जुकते हैं नेक्स देखिए बच्चो इसको आप बुक किताब में कीजिएगा लेकिन पैंसे नहींगे, पैंसिल से बुक में जो करेंगे वो पैंसे नहीं पैंसिल से राइट चलिए देखते हैं नेक्स बच्चों में बच्चे में कितना त्याग कितना क्या था डैश और कितना विवेख है बच्चे में कितना त्याग कितना सदभाव और कितना विवेख है बच्चे में कितना त्याग कितना सदभाव और कितना विवेख है नेट्स देखिए विशे वस्तू का अबोध रिफेरेंस टू दा कॉंटेक्स्ट ठीक है देखते हैं आगे इदगा जाने की तयारियां हो रही है किसी के कुर्ते में बटल नहीं कोई परोस के घर सुई धागा लेने दोड़ जा रहा है इदगा जाने की तयारी क्यों हो रही है क्यों हो रही है इदगा जाने की तयारी इद का दिन है इसलिए इदगा जाने की तयारी हो रही है इद का दिन है इसलिए इदगा जाने की तयारी हो रही है इद का त्योहार कब मनाया जाता है इद का त्योहार तीज दिनों के रमजान के बाद मनाया जाता है कब मनाया जाता है? तीज दिनों के रमजान के बाद इद का त्योहार मनाया जाता है इदगाह में नमास पढ़ने के बाद बच्चे और क्या करेंगे? इदगाह में नमास पढ़ने के बाद बच्चे मेले में घूमेंगे, खरीदारी करेंगे और अलग-अलग किसम की मिठाईया खाएंगे हमीद के साथ और कौन कौन जा रहा था हमीद के साथ उसके मित्र और गाउं के बड़े बुजर्ग पुरुष जा रहे थे हमीद के साथ उसके मित्र और गाउं के बड़े बुजर्ग पुरुष जा रहे थे बच्चो जो fill in the blanks है वो आप अपने book में लिखिएगा और जो reference to the contest है वो अपने copy में लिखके मुझे correction के लिए दीजिएगा धन्यवाद बच्चो